नमस्कार दोस्तों, हम बात करेंगे gold को लेकर के कि gold में अभी हम क्या कर सकते हैं, क्योंकि फेस्टिव सीज़न चल रहे हैं और you know अभी जनवरी में फरवरी में दोबारा से एक लगन स्टार्ट होगी। अभी दिसंबर में भी शादी ब्याह का माहौल है, तो क्या gold की डिमांड अच्छी रहेगी? एज अ ट्रेडर भी हम बात करेंगे, क्योंकि gold में रेगुलर में ट्रेड भी करता हूँ, तो उनमें किस तरीके के ट्रेड्स लिए जा सकते हैं, क्या कॉशंस रखे जा सकते हैं, और क्या अभी अगर हम वेडिंग की बात करते हैं तो इस समय वेडिंग्स के लिए gold खरीदना सही होगा या फिर हमें सोने की कीमत गिरने का वेट करना चाहिए। दोस्तों मैं आप लोगों को हमेशा अपडेट देता रहता हूँ gold को लेकर के। जब ये फॉल आया था gold में तो भी मैंने आप लोगों को अपडेट दिया था कि gold में अभी बड़ा फॉल आने के लिए ये लेवल जाना ज़रूरी है, हम यहाँ से अपनी ख़रीदारी कर सकते हैं। लास्ट हमारी gold वीडियो को देखोगे तो वहाँ पे सारा कुछ हमने इसके बारे में डिटेल बात करी है कि कौन सा लेवल इसके लिए डिमांड जोन है और कौन सा लेवल इसके लिए सप्लाई जोन है, ठीक है। तो वो सब कुछ हम लोगों ने बात करी है इस वाले लास्ट वाले वीडियो में कि अभी हमें gold के बारे में क्या करना चाहिए। तो ये फॉल आप लोगों को देखोगे ट्वेंटी थर्ड जुलाई का है, तो इस फॉल में भी हमने बात करी है, तो आप एक बार उस वीडियो को चेकआउट कर सकते हो कि हमारी एनालिसिस किस तरीके से काम करती है gold को एज अ investing पर्पज से देखने के लिए, ठीक है। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं और समझते हैं। सबसे पहले अगर आप gold को देखो तो gold अपने हाई से ऑलमोस्ट 79,835 से वापस आया है। ये हाई वेडनेसडे थर्टी अक्टूबर 2024 को बना है और इसका जो हाई था 79,775 का था। फिर उसके बाद से अभी फ़िलहाल gold जो बंद हुआ है, ठीक है, एम सी एक्स पे अगर हम बात करते हैं तो 77,272 पे क्लोज़ हुआ है, यानी कि सतहत्तर हज़ार दो सौ बहत्तर रुपये पे अभी gold की प्राइस बंद हुई है। ये प्राइस आपकी 10 ग्राम की है। अभी अगर मैं gold की बात करूँ ना तो gold में अभी भी बाइंग अच्छी आ सकती है। क्यों मैं कह रहा हूँ और नया हाई कर सकता है, इसका रीज़न ये है कि अगर आप देखो यहाँ पे तो इस एरिया में ना, इस एरिया में डिमांड जोन है, यानी कि यहाँ से मार्केट जो है लोगों को एक स्मार्ट मनी दिखेगा। यानी कि यहाँ पे अगर आता है gold की प्राइस 74,500 के पास पास, तो स्मार्ट मनी यहाँ पे इन्वॉल्व होगी और gold price को एक पुश मिल सकता है। तो आप कोशिश कीजिएगा कि अगर आप शादी ब्याह के लिए बाइंग कर रहे हो या फिर अगर आप एक लॉन्ग टर्म investing को देख रहे हो, तो मुझे लगता है कि अगर आपके पास पैसे हैं तो थोड़ा-थोड़ा इन्वेस्टमेंट करना शुरू करो। This is the good time, क्योंकि अपने ऑल टाइम हाई से भी नीचे आया है, ऑलमोस्ट 2000 पॉइंट नीचे चल रहा है इस समय, दो से बाईस से तेईस सौ पॉइंट नीचे है। तो हम यहाँ से बाइंग कर सकते हैं, बट यही है कि एक बड़ी क्वांटिटी नहीं मार सकते, because यहाँ पे अगर आप देखो तो यहाँ पे ना एक सप्लाई क्रिएट हुई है और ये सप्लाई आप लोगों को कह लो कि एक एक लेवल दे चुकी है, ठीक है, कि इसके ऊपर हमें जाना मुश्किल हो सकता है, सेवेंटी एट फाइव हंड्रेड के ऊपर जाना थोड़ा मुश्किल हो सकता है। तो अगर आप लोग एक एज अ ट्रेडर देख रहे हो या फिर अगर आप देख रहे हो कि you know कि हमें लॉन्ग टर्म investing के लिए जाना चाहिए कि नहीं, अभी और होल्ड करें पैसा और नीचे गिरेगा तो खरीदेंगे, तो आप वेट कर सकते हो सेवेंटी एट फाइव हंड्रेड का लेवल, या फिर अगर हम एग्जैक्ट लेवल की बात करें तो सेवेंटी एट सिक्स हंड्रेड का लेवल है। अगर ये क्रॉस करता है तो यहाँ से अपनी बाइंग स्टार्ट कर सकते हो। और मुझे लगता है कि gold में बहुत जल्द ही आप लोगों को 1 लाख रुपए तक का लेवल देखने को मिलेगा, यानी कि 10 ग्राम gold 1 लाख रुपए तक को भी टच कर सकता है। अब वो 2025 में मुझे लगता है कि आज से ठीक एक साल बाद देखने को मिल सकता है। You know अभी हमने 2 साल पहले जब gold की वीडियो बनाना स्टार्ट करी थी, जब gold आप लोगों का कोविड के बाद बहुत तेज़ी से मूवमेंट आई थी, जब तीस पैंतीस हज़ार पे था gold, तो उसके बाद से हमने कुछ बात करी थी कि gold में क्या कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं। फिर कोविड के बाद से चीज़ें स्टार्ट हुई, फिर gold में मूवमेंट आना स्टार्ट हुई, तो तब से मैं आप लोगों को अपनी एनालिसिस देते हुए आ रहा हूँ। और हमने उस समय बात करी थी gold आप लोगों का जो 55,000 है, इधर साइड पे कहीं था gold, इधर नीचे कहीं था, ठीक है, 55,000 के आसपास gold था। तो हमने ये बात करी थी कि इधर से हमें बाइंग वाइंग करनी चाहिए और gold हमें ऑलमोस्ट 80,000 या फिर 80,000 के ऊपर आने वाले 2 सालों में दिख सकता है। तो 2024 का ऑलमोस्ट लेवल ख़त्म हो चुका है और आप देखो कि ऑलमोस्ट हम 80,000 को टच करके आ चुके हैं। तो मुझे लगता है कि अगले साल तक ही, हमें 2 साल का इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा, अगले साल तक ही gold की कीमत जो 10 ग्राम की हो सकती है वो 1 लाख रुपए तक जा सकती है। तो अगर एज अ इन्वेस्टर देख रहे हो तो मुझे लगता है कि थोड़ा-थोड़ा बाइंग करना चाहिए और अच्छी बाइंग आप लोगों को यहाँ से करनी चाहिए 70,000 के लेवल से। यानी कि gold में अगर बाई चांस बहुत बड़ा फॉल आता है, यहाँ से 7,000 पॉइंट करेक्ट होता है, तो ये लेवल बहुत अच्छा है, 70,000 का लेवल है जहाँ पे हमें बाइंग करते समय सोचना चाहिए नहीं चाहिए। यहाँ से बहुत ही अच्छा स्मार्ट मनी इन्वॉल्वमेंट हो सकता है, प्लस यहाँ पे बहुत अच्छा सपोर्ट भी है, क्योंकि यहाँ पे अगर ब्रेक भी हुआ है ये वाला लेवल तो वापस से इसको बायर्स ने कैप्चर किया है और मार्केट को ऑल टाइम हाई की तरफ ले गए हैं, एक हायर हाई हायर लो करते हुए, ठीक है। तो आप अभी gold में एज अ मैरिज, अगर मैं कंक्लूड कर दूं तो as a marriage purpose gold खरीदना या बनवाना चाहते हो तो ऑफलाइन market पे इसका बहुत ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ेगा, क्योंकि ऑफलाइन market में आप लोगों की gold की कीमत 1 से 2 हज़ार ही करेक्ट होंगे। अगर आप लोगों को you know online जैसे कि आप देख रहे हो, तो जैसे मैं आपको ट्रेडिंग पे दिखा रहा हूँ, तो इसमें अगर करेक्टन करेक्शन 5000 का भी आता है तो ऑफलाइन market में या फिर बुलियन market में 5000 का करेक्शन 2 से ढाई हज़ार ही देखने को मिलेगा, क्योंकि इंडिया में ऑफलाइन market में अभी काफ़ी ज़्यादा डिमांड रहने वाली है। तो आप लोगों को मुझे लगता है कि gold वोल्ड की अगर ज्वेलरीज बनानी है अपने you know शादी वगैरह में या फिर wedding सीजन्स में किसी को गिफ्ट करना है तो this is the good time. Don't wait for correction. यहाँ से एक ऑल टाइम हाई भी कर सकता है, क्योंकि नवंबर में आप लोगों का डिमांड ज़्यादा होती है, फिर एक हम लोगों का एक हिंदू रीति रिवाज में खरमास शुरू हो जाता है जिसमें हम बाइंग नहीं करते हैं। तो दिसंबर के बाद से लेकर के जनवरी तक में एक थोड़ा सा you know range bound हो सकता है ऑफलाइन मार्केट की बात करें तो। अगर आप लोगों को इन सब चीज़ों से फ़र्क नहीं पड़ता है तो आपको दिसंबर के बाद से you know दिसंबर के बाद से जन के फिफ्टीन डेट से पहले थोड़ा सा gold में करेक्शन या फिर एक you know come movement देखने को मिलेगी, तो वहाँ पे gold की डिमांड जो होती है वो कम होती है। तो उस समय भी देखोगे तो आपको प्राइस करेक्ट मिलेगी, तो उसका वेट कर सकते हो। But I am not very confident कि आपको वेट करना चाहिए। बट हाँ, अगर ये लेवल टूटता है, ठीक है, अगर ये लेवल टूटता है, सेवेंटी सिक्स थाउजेंड का लेवल टूटता है, मैं मार्क कर देता हूँ, सेवेंटी सिक्स थाउजेंड का लेवल अगर ये ब्रेक करता है तो डेफिनेटली हम यहाँ से फॉल का वेट करेंगे। यहाँ कहीं आसपास अगर आए तो फिर खरीदने की कोशिश करेंगे, वरना इधर से ही हम अपनी थोड़ी थोड़ी बाइंग स्टार्ट कर सकते हैं। Don't wait for major fall. अगर मेजर फॉल आता भी है तो पैसा बचा करके रखो, सौ रुपये हैं तो बीस रुपये डाल करके रखो, अस्सी रुपये मेजर फॉल में डाल करके छोड़ देना और भूल जाना एज अ इन्वेस्टर। अगर आप gold बना रहे हो तो बनवाओ, धीरे धीरे बनवाते रहो एंड बहुत ज़्यादा करेक्शन देखने को नहीं मिलेगा। फालतू के हेडक या फिर मार्केट को टाइम करने के चक्कर में शादी की और ज़रूरी चीज़ों को अवॉइड मत करो। तो I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही होगी। इस वीडियो को दूसरों तक पहुंचाओ। और आप लोगों का क्या मानना है, gold क्या 1,00,000 रुपए दो हज़ार पच्चीस के दिसंबर तक में टच कर सकता है? नीचे कमेंट करके बता सकते हो। और क्या अभी दिसंबर से पहले एटी थाउजेंड तक जा सकता है कि नहीं, वो भी आप कमेंट करके बता सकते हो। चलो नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। इस तरह की वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और बेल आइकन को क्लिक करेंगे तो आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आ सकेगी। नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। आप लोगों का दिन शुभ हो। जय हिंद।